Hello friends, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush और बात करेंगे दोस्तों इस वीडियो में 9 जनवरी यानी आज की ग्रे मार्केट प्रीमियम के बारे में। तो दोस्तों आज से नया आईपीओ जो पहला इस साल का मेन बोर्ड आईपीओ है JYOTI CNC automation, वो ओपन हो चुका है। यह आईपीओ दोस्तों ओपन आज से हुआ है एंड डेफिनेटली ओपन रहेगा आने वाले तीन दिनों तक। तो इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करेंगे सबसे इंपॉर्टेंट। बाकी जो भी आईपीओज आ रहे हैं उनके बारे में बात करेंगे। कुछ एसएमई आईपीओ है और कुछ मेन बोर्ड आईपीओ है। एक नए मेन बोर्ड आईपीओ का नाम निकल कर आ रहा है जिसका नाम है नोवा एग्रीटेक। तो ये आईपीओ कब ओपन हो सकता है इसके बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को देखिएगा पूरा ज़रूर क्योंकि काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है। लेकिन उससे पहले दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सबसे पहले सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। सो फ्रेंड्स, Jyoti CNC IPO आज से ओपन हो चुका है और ये आईपीओ ओपन कब तक रहेगा? 11 जनवरी 2024 तक। ये इस साल का पहला मेन बोर्ड आईपीओ होने वाला है एंड पहला मेन बोर्ड आईपीओ आता है तो ज़रूर देखिए, यही हमेशा हम कह सकते हैं एक्सपेक्टेशन रहती है कि फर्स्ट मेन बोर्ड आईपीओ कम से कम अच्छा आए ताकि लोग उसमें पैसा बनाएं और पूरे साल भर इसी तरीके से चलता रहे। तो ये देखते हैं कि हाँ कितने पर ये लिस्ट होगा आने वाले समय में। लेकिन हाँ इसकी इन्फॉर्मेशन जान लीजिए। 315 से 331, 315 से 331 रुपीज़ का इसका कंपनी ने प्राइस बैंड सेट किया है। 45 शेयर्स कुल मिला के आपको एक सिंगल लॉट में मिलेंगे। बाकी इशू का साइज़ है 1000 करोड़ का, तो इशू का साइज़ आपको काफ़ी बड़ा देखने को मिल जाता है। लेकिन ये पूरा का पूरा फ्रेश इशू है तो सारा का सारा पैसा कंपनी के पास जाने वाला है, ये एक और अच्छा पॉइंट है। इसमें कंपनी ने अपने एम्प्लॉयज़ के लिए डिस्काउंट रखा है करीबन फिफ्टीन रुपीज़ पर शेयर का और लिस्टिंग कहाँ पर होगी दोस्तों, इसकी बीएसई और एनएसई दोनों के ऊपर लिस्टिंग होने जा रही है। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे आपको आईपीओ मिलेगा। लेकिन हाँ इंपॉर्टेंट बात यही है कि इसके अंदर जो रिजर्वेशन रखा गया है वो रिजर्वेशन सिर्फ 10% है for the retail category. 45% company ने अपने एंकर इन्वेस्टर से यहाँ पर जुटा लिया है। बात करेंगे अभी इनके बारे में। क्यूआईबी से 30% कंपनी ने क्यूआईबी को 30% पोर्शन दिया है, एचएनआई को 15% रिजर्वेशन दिया गया है और रिटेल कैटेगरी को 10% रिजर्वेशन दिया गया है। यानी सबसे जो कम कैटेगरी जिस या फिर सबसे कम जो पोर्शन किसी को दिया गया है तो वो है दोस्तों रिटेल इन्वेस्टर्स को ओनली 10%। कंपनी दोस्तों अपने एंकर इन्वेस्टर से ऑलमोस्ट 447.75 करोड़ रुपीस रेस करे और कह सकते हैं क्योंकि 45% एंकर इन्वेस्टर्स को एलोकेट किया, इसलिए ऑलमोस्ट दोस्तों चार सौ सैंतालीस करोड़ रुपए कंपनी ने रेस करे हैं, जिसमें इनके लिए लॉक इन पीरियड रहता है। और ये पहला लॉक इन यानी 30 दिन का लॉक इन कब खुलेगा? 26 फरवरी को। और उसके बाद दोस्तों आखिरी का आखिरी जो लॉक इन है वो 90 दिन के बाद जो है ट्वेंटी एट्थ ऑफ मई। तो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पर कंपनी ने अपना एंकर इन्वेस्टर से पैसा जुटाया। अभी शुरुआती दौर में जो आईपीओ सब्सक्राइब हो चुका है इसमें ऑलमोस्ट क्यूआईबीज ने अभी तक कुछ भी पैसा नहीं लगाया, बहुत कम, यानी ओनली 0.43 करोड़ के आसपास, 43 लाख की एप्लीकेशन लगी है, ओनली 12,915 शेयर्स के लिए एप्लीकेशन I, but क्योंकि पहला दिन है। H N I portion 1.54 time subscribe हो चुका है, यानी एच एन आई पोर्शन ने ऑलमोस्ट 230 करोड़ के आसपास अभी तक रेस हो चुके हैं, यानी H N I portion fully subscribe already हो गया है, जिसमें बिग एच एन आई से 1.06 time and small H N I से 2.50 times. Retail category 5.74 time subscribe हो चुकी है। आप सोचेंगे कि रिटेल तो बहुत शानदार सब्सक्राइब हो रही है, बट ये बात ध्यान रखिएगा रिटेल का पोर्शन सबसे छोटा है।
मात्र 100 करोड़ का। इसलिए अभी तक 571 करोड़ के आसपास कंपनी ने रिटेल इन्वेस्टर्स से यहाँ पर रेस कर लिया है। कुल मिला के 1.49 टाइम दोस्तों टोटल मिलाकर ये जो इशू है वो सब्सक्राइब होने में कामयाब हुआ है। कुल मिला के 815 करोड़, यानी पहले ही दिन और पहले कुछ घंटों में ये इशू फुली सब्सक्राइब हो चुका है। ये इसके लिए पॉजिटिव बात है और 815 करोड़ रुपए रेस कर लिए। बट आप सबके दिमाग में क्वेश्चन होगा कि रिटेल कैटेगरी को ओनली 10% क्यों दिया गया? रीजन सिंपल है दोस्तों, कंपनी लॉसेज में थी, इसलिए कंपनी ने रिटेल इन्वेस्टर्स के लिए जो पोर्शन होता है वो सिर्फ 10% ही रखा है और रहता भी है, ये रूल है। लेकिन इसके बारे में दोस्तों अगर आपको पूरी कंप्लीट इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इसका पूरा डिटेल वीडियो हमने ऑलरेडी डाल रखा है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो वहां पे जाके आप चेकआउट भी जरूर कर सकते हैं। एक और दोस्तों मेन बोर्ड आईपीओ जो जल्द ओपन हो सकता है उसका नाम है नोवा एग्रीटेक। अब ये इशू बहुत छोटा इशू रहने वाला है वैसे तो, फ्रेश इशू और ऑफर फॉर सेल दोनों का कॉम्बिनेशन रहेगा। माना जा रहा है कि 19 तारीख से ये इशू ओपन हो सकता है, बट अगेन कोई कंफर्मेशन नहीं है तो मैं ये नहीं कहूँगा कि कंफर्म है, बट हो सकता है कि ओपन हो जाए नोवा एग्रीटेक। सो, uh, बिल्कुल ये इशू ओपन होगा। इसमें 50% रिजर्वेशन है, क्यू आई बीज के लिए 35% है, रिटेलर्स के लिए और 15% है एच एन आईज के लिए। बट let's see issue का कब यहाँ पर अनाउंसमेंट होता है। 2007 में कंपनी स्टार्ट हुई थी नोवा एग्रीटेक, और कंपनी फार्मर्स, uh, को, uh, मतलब जो भी है manufacture products that help farmers to grow crops better, तीन चीज़ का कंपनी का काम है, सॉइल हेल्थ, प्लांट न्यूट्रिशन और क्रॉप प्रोटेक्शन का। तो अगेन, अ, जैसे देखिए कंपनी में सारी डिटेल्स निकल कर आएगी तो हम बिल्कुल कंपनी का एनालिसिस लेकर आएंगे, बट हाँ ये इशू ओपन हो सकता है, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशंस जरूर लगाई जा रही है। अगला आईपीओ आता है MEDI ASSIST. अब इसको लेकर अभी तक कोई अपडेट खास निकल कर नहीं आ रही है, बट ये आईपीओ जल्द ओपन हो जाना चाहिए, इस प्रकार की एक्सपेक्टेशन लगातार हम कह सकते हैं बाजार में लगा के चल रहा है, बट अभी तक इसके बारे में ज़्यादा अनाउंसमेंट नहीं हुई है तो ज़्यादा बात नहीं करेंगे। अब दोस्तों बाकी आईपीओज और ग्रे मार्केट पर चर्चा करते हैं तो इसमें सबसे पहला नाम निकल के आता है लॉ सीखो। दोस्तों लॉ सीखो एक एनएसई एसएमई इशू है जो, अ, ओपन होने वाला है। प्राइस बैंड कंपनी ने सेट किया है वन फोर्टी रुपीज़ पर शेयर का और ग्रे मार्केट चल रही है ऑलमोस्ट सेवेंटी रुपीज़, यानी फिफ्टी परसेंट ग्रे मार्केट आपको, अ, चलती हुई नजर आ जाएगी इस इशू की। बाकी दोस्तों आईपीओ ओपन होगा नाइनटीन जनवरी से, अ, ट्वेंटी थर्ड जनवरी के बीच में। साठ करोड़ का दोस्तों ये इशू होने वाला है। फिफ्टी थ्री थाउजेंड टू हंड्रेड की सब्जेक्ट टू रेट्स चल रही है। बट मैं हमेशा यही कहूँगा, जो मैं हमेशा कहता आया हूँ, कि ग्रे मार्केट को देख के वैसा नहीं लगाना है, कंपनी के बारे में समझ के। और देखिए हम ग्रे मार्केट बताते हैं जस्ट एक नॉलेज पर्पस के लिए, राइट। ग्रे मार्केट सही होगी गलत होगी इसकी कोई भी गारंटी नहीं होती है, ये आपको पता है। और लगातार आपको पता है कि ग्रे मार्केट थोड़ी सी गलत हुई है, तो बिल्कुल यहाँ पर आपको उसके बारे में सचेत रहना चाहिए। थोड़ा सा कंपनी के बारे में आप समझेंगे तो फिर पैसा लगाएंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, राइट। अगला दोस्तों आता है मैक्स पोजर। ये एक एनएसई एसएमई इशू है जो ओपन होने वाला है, अ, फिफ्टीन जनवरी से सेवनटीन जनवरी के बीच में। ऑलमोस्ट पंद्रह परसेंट की इसके करंट ग्रे मार्केट है। थर्टी थ्री रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। ट्वेंटी पॉइंट टू सिक्स करोड़ का दोस्तों आईपीओ का साइज है और ये कब से ओपन होगा? पंद्रह जनवरी से। अगला है दोस्तों श्री, अ, मारुति नंदन, अ, ट्यूब्स। तो दोस्तों श्री मारुति नंदन ट्यूब्स ओपन होने वाला है, अ, बारह जनवरी से सोलह जनवरी के बीच में। वन फोर्टी थ्री रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। फोर्टीन पॉइंट थ्री करोड़ का आईपीओ का साइज है और देखते कितना बढ़िया ये इशू कर पाता है ओपन होने के बाद। अगला है दोस्तों ऑस्ट्रेलिया प्रीमियम सोलार, ये एक N S C S M E issue है, फिफ्टी फोर रुपीज़ का इसका प्राइस बैंड है। इसकी भी दोस्तों एग्जैक्ट ग्रे मार्केट फिफ्टी परसेंट है, यानी twenty seven rupees. Twenty eight crore का दोस्तों आईपीओ का साइज़ है और ये आईपीओ ओपन होगा ग्यारह जनवरी से पंद्रह जनवरी के बीच में। तो बिल्कुल ये आईपीओ भी ओपन होने वाला है जल्द। अगेन ये भी एक एसएमई इशू है। अगला आता है एक और एसएमई इशू जिसका नाम है दोस्तों न्यू स्वान मल्टीटेक, एक बीएसई एसएमई इशू। इसकी ग्रे मार्केट पचास परसेंट से थोड़ी सी ऊपर है, जो है करीबन fifty six percent, sixty six rupees का इसका प्राइस बैंड है और थर्टी थ्री पॉइंट इलेवन करोड़ का आईपीओ का साइज़ है। ग्यारह जनवरी से पंद्रह जनवरी के बीच में ये इशू भी ओपन आपको होता हुआ नजर आ जाएगा। अगला है आई बी एल फिनांस। दोस्तों एक B N S C S M E issue है जो ओपन होगा नौ जन सॉरी ओपन हो चुका है आज, नौ जनवरी से ओपन हो चुका है, नहीं और ग्यारह जनवरी तक ओपन भी रहेगा। बाकी दो गुना अभी तक ऑलरेडी सब्सक्राइब भी हो चुका है। थर्टी थ्री करोड़ का आईपीओ का साइज़ है। ज़रूर कोई ग्रे मार्केट नहीं है बट डेफिनेटली पैसा निकल कर आ रहा है। अगला है दोस्तों Jyoti C N C. Jyoti C N C automation IPO दोस्तों ओपन हो चुका है और शुरुआती कुछ दौर में आपने देखा ही है सब्सक्रिप्शन कितना शानदार निकल कर आया अभी तक और ग्रे मार्केट चल रही है twenty eight point seven zero percent. नहीं ग्रे मार्केट भी कह सकते हैं ठीक है, बट लास्ट कुछ मेन बोर्ड आईपीओ में हमको पता है कि हमारा एक्सपीरियंस ज़्यादा बढ़िया नहीं रहा है ग्रे मार्केट के ऊपर। तो ज़रूर यही है कि कंपनी की देखिए देखिए प्रॉब्लम मुझे जो नज़र आई ना वो है सिंपल फाइनेंशियल्स कंपनी की, कि वहाँ पर कंपनी का जो फंडामेंटल्स है वो इतने कुछ खास नज़र नहीं आए, राइट। प्रॉब्लम इनकी जो फॉरेन की एक सब्सिडरी है उससे बहुत प्रॉब्लम है, because वो उतना बढ़िया नहीं कर पा रही है। बाकी भारत का बिजनेस तो तब भी ठीक कर रहा है, लेकिन हाँ उसके कारण दोस्तों कंपनी को मेजर प्रॉब्लम आ रही है जो कंपनी के फाइनेंशियल्स पे रिफ्लेक्ट होती है और बाजार में सबसे फंडामेंटल्स को बहुत ज़्यादा वैल्यू आपको पता ही देता ही है। तो इसलिए यहाँ पर एक वही समस्या है, बाकी ऐसा कोई समस्या नहीं है। तो let's see कितना आईपीओ को टोटल मिलाकर सब्सक्रिप्शन मिलता है ऑन the first day. जैसे ही फर्स्ट डे कंप्लीट होगा पूरा दोस्तों डिटेल वीडियो लेकर आऊँगा जिसमें हम बात करेंगे किस कितना फर्स्ट डे का सब्सक्रिप्शन रहता हुआ नजर आया है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। इतना ही था इन्फॉर्मेशन, होपफुली आपको अच्छा लगा होगा। अगर पसंद आए तो लाइक कर देना, चैनल से पहली बार।